हेलो दोस्तों, मैं Sujeet Kumar advance Excel training centre से आपका स्वागत करता हूं हमारे इस ऑनलाइन क्लासेस में। जी हाँ, इस ऑनलाइन क्लासेस में हम आपके साथ डिस्कस करेंगे VLOOKUP, match और INDEX के बारे में। VLOOKUP, match और INDEX के बारे में आपके साथ इस ऑनलाइन क्लास में डिस्कस करेंगे। इस क्लासेस में हम बात करेंगे कि मैच और INDEX मिला के किस तरीके से VLOOKUP की जगह पे इस्तेमाल किया जा सकता है। तो हमारे साथ भुवन पांडे जी हैं, ये हमारे ऑनलाइन लाइव क्लासेस है। तो बिना टाइम गंवाए चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आपको किसी तरह की Excel में प्रॉब्लम होती है तो मेरा नंबर ऊपर दिया हुआ है, उस नंबर को नोट कर लीजिए। कभी भी प्रॉब्लम होती है तो मुझे कॉल कीजिए, मैं आपके लिए अपना फोन हमेशा ऑन रखूंगा। और साथ में अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना चाहे तो कर सकते हैं। तो भुवन पांडे जी मेरे साथ ज्वाइन कर चुके हैं और हम बात करने जा रहे हैं VLOOKUP में मैच INDEX की जगह पे। जैसे कि आपने देखा लास्ट क्लास में भुवन जी, हमने आपके साथ VLOOKUP के बारे में बताया। VLOOKUP में हमने रेफरेंस नंबर ऊपर ऐड करके इस पर हमने इसमें कॉलम के बारे में बताया, फिर हमने आपको VLOOKUP with array बताया, एंड फिर हमने आपको बताया था VLOOKUP with match. तो ये चीजें आपको समझ में आ गई होगी लास्ट क्लास में।
Yes sir.
अब चलिए, अब हम थोड़ा सा अपना data चेंज हो रहा है। तो मेरे जो data है, इस data में सीरियल नंबर स्टार्टिंग में नहीं है, सीरियल नंबर मिड में है। ओके, अब सीरियल नंबर मिड में है। अगर आपके पास office 365 है तो आपके पास एक्स लुकअप का फॉर्मूला होगा, ठीक है। लेकिन अगर आपके पास office 365 नहीं है तो फिर आपके पास एक्स लुकअप का फॉर्मूला नहीं होगा। अब एक्स लुकअप का फॉर्मूला नहीं होगा तो जाहिर सी बात है कि आप इसका इस्तेमाल नहीं कर पाओगे। तो प्रॉब्लम ये है कि मुझे अपने 101 कोड का मान लीजिए रीजन पता करना है, 1102 का रीजन पता करना है, समझ लीजिए। अब प्रॉब्लम ये है कि अगर मैं VLOOKUP लगाता हूं तो ई से लेके एल तक के कॉलम का data को मैं लुकअप कर लूंगा, बट प्रॉब्लम क्या है कि ए हमारा हमेशा VLOOKUP left to right चलता है, राइट टू लेफ्ट नहीं चलता है। मतलब कि अगर सिंपल भाषा में बोलूं तो पीछे का जो data है वो VLOOKUP नहीं लाएगा, हमेशा आगे के data को लेके आएगा।
तो कैसे करें इसका यूज इस्तेमाल? तो हमने आपको लास्ट क्लासेस में बताया था मैच फॉर्मूला। मैच फॉर्मूला क्या करता है कि हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल, मतलब हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों वे में वर्क करता है, और इसके जगह पे बताता है कि ये आपका data इस लोकेशन में है या नहीं है। अगर बताता कैसे है तो सीरियल नंबर देता है। अब यहाँ पे ध्यान रखिएगा 3 नंबर रो नहीं है, एक काउंट किया 1 2 3। अगर कल के डेटे में यहाँ पे कॉलम बढ़ा देता हूं फिर भी यहाँ देखिए 3 ही दे रहा है, क्योंकि ये जहां से इसकी सिलेक्शन स्टार्ट हुई है वहां से इसको कैलकुलेट करता है। हाँ, स्टार्टिंग से है तो इसको सीरियल नंबर फिल कर सकते हैं, लेकिन बीच से हुआ तो उसको सीरियल नंबर ए क्या बोलते हैं, रो नंबर फिल नहीं कर सकते हैं। तो मैच ने हमें बता दिया कि 11102 तीसरे नंबर पोजीशन पे है, रो पोजीशन पे है। तो हमारे पास एक INDEX का फॉर्मूला है। INDEX फॉर्मूला क्या करता है कि एक सिलेक्टेड एरिया में number of row and number of column बताता है। तो मुझे चाहिए रीजन, तो रीजन भी तीसरे नंबर कॉलम पे है और रो भी तीसरे नंबर कॉलम पे है, तो 3, 3 कर दूंगा तो ये आ जाएगा हमारा यूरोप। और मान लीजिए कि 1112 का हम देखा था 13 नंबर रो है, तो यहाँ पे भी 3 के जगह पे मैं 13 नंबर रो कर दूंगा, तो 13 नंबर रो में तीसरे नंबर कॉलम का बता देगा कि ये नॉर्थ अमेरिका है। ओके, तो इसको VLOOKUP के जैसा फील करने के लिए हमारा जो मैच फॉर्मूला है, इस मैच फॉर्मूला को INDEX में जहां हम रो रखते हैं उस रो के ऊपर में डाल दीजिए। आपने अगर ऐसा कर दिया तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया और एक VLOOKUP जैसा फॉर्मूला आपके पास आ गया। मतलब कि आपने मैच और INDEX को मिलाकर एक VLOOKUP का सब्स्टिट्यूट तैयार कर लिया, जो कि VLOOKUP की जो कमी है कि वो लेफ्ट टू राइट चलता है, राइट टू लेफ्ट नहीं आता है। ये left to right, right to left कहीं भी चल सकता है, टॉप टू बॉटम भी चल सकता है। समझ में आया सर आपको भुवन जी? भुवन Pandey जी को डाउट इसमें?
Yes sir. Yes sir. अच्छा, कॉलम के बदले हम कॉलम के बदले भी दोबारा मैच कर सकते हैं क्या थ्री को जो है?
जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, जरूर कर सकते हैं
क्योंकि मैनुअली तो कितना करेंगे, तो फिर काउंट करना पड़ेगा ना।
आप। देखिए कॉलम तो फिक्स होते हैं ना, ज्यादा नहीं होता। मेजरली data एवरेज निकाला जाए तो 10 या 12 या 15 कॉलम का होता है ना सर।
हाँ, वैसे आइडली हम कर सकते हैं ना उसको, अगर करना चाहें तो।
हाँ, कर सकते हैं, कर सकते हैं। वॉइस ब्रेक तो नहीं हो रही है ना सर?
नहीं नहीं।
यहाँ बहुत तेज बारिश हो रही है तो मुझे मेरा हो सकता है कि मेरा वाईफाई थोड़ा वीक हो जाए, प्लीज लाइन है हमारा ना, ऊपर डिवाइस लगा हुआ है, आज फाइबर वर्क नहीं कर रहा है।
तो अब यहाँ हम बात करने जा रहे हैं कि हमारे पास INDEX में प्रॉब्लम है कि हमें एक रेंज data को सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो अगर में data अगर बढ़ता है कॉलम वाइज रो वाइज तो वापस रीसिलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसका सॉल्यूशन है ऑफसेट। हमारे पास मैच की जैसा ही एक ऑफसेट का फॉर्मूला है जो कि data लुकअप करके देता है, लेकिन इसमें सिर्फ starting of the data select करना होता है। जी हाँ, स्टार्टिंग ऑफ the data. तो यहाँ पे हम यहाँ पे स्टार्टिंग ऑफ the data को सिलेक्ट कर दिया और यहाँ पे बोला कि रो नंबर 13, या फिर मैं मैनुअल लिख देता हूँ 13 कॉलम नंबर 3। अब यहाँ पे एक छोटी सी प्रॉब्लम है, ये देखिए आप प्रोडक्ट 3 दे दिया। ये INDEX के मामले में एक काउंट 0 से स्टार्ट करता है, मतलब कि यहाँ पे 13 नहीं, यहाँ पे 12 दिया जाएगा, क्योंकि अगर 0 से काउंट करेंगे तो 13 नंबर को तो आप 12 में का पूरा कर लेंगे ना, ठीक है। और यहाँ पे 2 होगा। तो ये आपका यूज कर सकते हैं। इसमें फिर आप मैथ का फॉर्मूला लगा दीजिए और -1 कर दीजिए। तो इसका बेनिफिट क्या हुआ? बेनिफिट हुआ कि इसमें आपका पूरा data सिलेक्ट नहीं किया, इसमें क्या सिलेक्ट किया, सिर्फ स्टार्टिंग ऑफ the data. जहां पे data इंक्रीज एंड डिक्रीज होने के चांसेस हैं वहां पे आप इसका यूज कर सकते हैं। Okay sir,
Yes sir.
Doubt इसमें?
No sir.
तो आपने मैच INDEX और आपने मैच और लुकअप, मतलब मैच और index, match and offset lookup के मेथड को समझ लिया, इसमें कोई डाउट नहीं होने चाहिए सर।
Ji sir.
अब अगली टॉपिक हमारी आती है, वो आती है एच लुकअप। अब जैसे मान लीजिए कि आपका data जो है वो वर्टिकली नहीं हॉरिजॉन्टली ट्रांसपोज हो गया है, स्पेस स्पेस में मैंने कर दिया ट्रांसपोज। अब मुझे यहाँ पे 1110 का ईयर चाहिए या क्वार्टर चाहिए या क्वांटिटी चाहिए, कुछ भी ले सकते हैं। तो कैसे होगा? तो यहां हम यूज कर सकते हैं एच लुकअप, मतलब कि हॉरिजॉन्टल लुकअप। वी लुकअप की तरह ये भी होता है, बस इसमें सिलेक्शन थोड़ा सा चेंज होता है कि आपने यहाँ पे लुकअप वैल्यू, यहाँ पे आपने लुकअप वैल्यू को सिलेक्ट किया और टेबल एरे में हम रो कॉलम वाइज नहीं रो वाइज सिलेक्ट करेंगे। और यहाँ भी सेम है कि स्टार्टिंग में आपका यूनिक आईडी होना चाहिए और फिर कॉमा रो INDEX नंबर की जगह कॉलम INDEX नंबर की जगह पे रो INDEX नंबर, रो काउंट करेंगे, क्वांटिटी 5 है ना तो 5 एंड कॉमा 0।
हाँ, इसलिए कि 3 बार 1 ज्यादा हो गया है। हाँ, आ गया आप 38। मैं इसको थोड़ा बड़ा करके और इसकी फॉर्मूला को दिखाता हूँ। अब इसके जगह पे हम इस लुकअप के जगह पे हम मैच और INDEX भी कर सकते हैं या मैच और ऑफसेट भी कर सकते हैं। मैच, हमने यहाँ पे लुकअप वैल्यू को सिलेक्ट किया, लुकअप एरे, क्योंकि मैच हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों वर्क करता है, मतलब कि वो टॉप टू बॉटम भी जाता है और लेफ्ट टू राइट भी जाता है, कॉमा 0। और फिर यहाँ पे हम INDEX फॉर्मूला लगा लेंगे और INDEX में हम अपना data को सिलेक्ट करेंगे। रो नंबर हमारा 5 है और कॉलम नंबर हमारा 3 है लगेगा। तो कॉलम नंबर यहाँ पे जो मैच फॉर्मूला लगेगा वो रो पे नहीं, किस पे लगेगा, कॉलम पे लगेगा। हमने इससे पहले के एग्जांपल पे रो पे लगाया था, यहाँ कॉलम पे लगेगा। और यहाँ अगर आप ऑफसेट लगाना चाहे तो आप ऑफसेट भी लगा सकते हैं। Offset starting of the data, 4 number row and 10 number column. तो अगर आप इसमें मैच लगाते हैं तो क्या करना पड़ेगा, -1 करना पड़ेगा। तो I think भुवन जी, ये 4-5 एग्जांपल से आपको मैच और INDEX और मैच और ऑफसेट का फंडा समझ में आ गया होगा।
Yes sir.
कोई डाउट तो नहीं है इसमें?
No sir.
चलिए अब थोड़ा सा ट्रैक को चेंज करते हैं। अब हम बात करते हैं आपके साथ VLOOKUP lookup फॉर्मूले की बात करता हूं मैं। मैंने नीचे तक इसको ड्रैग कर दिया, कॉपी किया और इसको पेस्ट कर दिया। अब मुझे इसमें इंसेंटिव निकालना है। तो रूल है कि 0 से 40 पे हमें 500 देना है, 41 से 80 पे मुझे 1000 देना है और 81 से 100 पे मान लीजिए 1500 देना है। तो बोलोगे सर ए ग्रेटर देन 100 पे, 5000 देना है। अब आप बोल देंगे कि सर ये तो हमने इफ से पढ़ा है ना, हम बगैर इसके भी कर सकते हैं। कैसे? हम यहाँ पे लिखेंगे 0, 41, 81 एंड 101, स्टार्टिंग पोजीशन दे देंगे और इसको डाल देंगे। यहाँ एक सीक्वेंस भी होना चाहिए, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना, सीक्वेंस में। फिर यहाँ हम देते हैं लुकअप का फॉर्मूला, या वी लुकअप का भी दे सकते हैं। वी लुकअप, इसको सिलेक्ट किया, टेबल को सिलेक्ट किया, कॉमा 2, और यहां जब कॉमा 0 देते थे फॉल्स के लिए, तो यहां पे 1 देंगे ट्रू के लिए। ये क्या करेगा? ग्रुप लुकअप करेगा। मतलब इसने देखा कि 50 ईयर्स किसके बिटवीन में है, तो इसके बिटवीन में से 1000 दे दिया। अब इसको हम ड्रैग करके कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए फ्रीज करना पड़ेगा। ओके, अब देखिए यहाँ पे रिजल्ट आ गया ना सर। तो V lookup में 0 1 का फंडा समझ में आ गया ना।
Yes sir. Yes sir.
0 1 का फंडा में नियरेस्ट वैल्यू होता है, लेकिन आपका data सीक्वेंस में होना चाहिए, ठीक है। लेकिन इसमें एक चीज और है कि हम लुकअप का फॉर्मूला भी लगा सकते हैं। लुकअप, लुकअप वैल्यू, लुक, यहाँ पे lookup vector and result vector. अब बोलेंगे सर दोनों में क्या डिफरेंस है? हम लुकअप फॉर्मूला में अपनी वैल्यू को डायरेक्ट दे सकते हैं। कर्ली ब्रैकेट में यहां हम 0, 41, 81, 101, comma again curly bracket में रिजल्ट 500, 1000, 1500 एंड 5000 हम दिया और कर्ली ब्रैकेट को क्लोज कर दिया। एंटर प्रेस कीजिए, आपके सामने रिजल्ट दिख जाएगा। ओके, समझ में आया सर?
Yes sir.
तो आज की क्लास में आपने सबसे पहले सीखा, मैं इसको फाइल सेव कर देता हूं। हाँ, सबसे पहले आपने सीखा कि आप यहाँ पे मैच और INDEX कैसे लगा सकते हैं, मैच एंड ऑफसेट कैसे लगा सकते हैं। फिर आपने एच लुकअप के बारे में सीखा, और फिर आप देखिए कि एच लुकअप के फॉर्मूले को मैच INDEX या ऑफसेट मैच कैसे यूज हो सकता है। Then आपने सीखा वी लुकअप में 0 और 1 का फंडा। 0 तो पता है कि एग्जैक्ट मैच होता है, 1 क्या करता है, 1 करता है आपका ग्रुप लुकिंग या फिर नियरेस्ट लुकअप कर सकते हैं इसको।
ओके, एंड आपने सीखा लुकअप का फॉर्मूला जो कि सेम वर्क करता है, बट इसमें हम रिजल्ट खुद डाल सकते हैं। इस फाइल को मैंने सेव कर दिया है, इस फाइल को मैं आपके सामने मेल कर रहा हूं आपको, क्योंकि आपने बोला कि कल वाली फाइल आपको नहीं मिला है, जबकि मैं आपको भेजा था। ईमेल आईडी आप
मिली और दूसरी फाइल हो गई थी, आई थी, ईमेल आया था, दूसरा फाइल आ गया था।
ओके।
यही है। हाँ
अब मैं क्या कर रहा हूं कि आपकी फाइल को सेव करके, और ऐसी कंफ्यूजन हो तो एक चीज सीख लीजिएगा, ये आपका फाइल है डॉक्यूमेंट में B1, इस पे राइट क्लिक कीजिए, यहाँ दिख रहा है आपको कॉपी पाथ टू क्लिपबोर्ड, समझ गए? इससे क्या होगा, ये जो फाइल है इस फाइल का पाथ आपको आ जाएगा। इन्फो में देख सकते हैं फाइल आपका सेव कहाँ है, आप इन्फो से भी पाथ को कॉपी कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे आ रहा हूँ और यहाँ से अटैचमेंट करता हूँ। अटैचमेंट में कुछ सिलेक्ट नहीं करूंगा, उसी पाथ को मैं यहाँ पेस्ट करके ओके कर देता हूँ। आ गया सर? तो भुवन जी, आशा है कि आपको आज लुकअप मेथड समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पे लुकअप की सीक्वेंसली फॉर्मूला मैं खत्म करता हूँ। इसके बाद हम 2-3 क्लास में डिस्कस करेंगे लुकअप के Tricks, जैसे मल्टीपल वैल्यू कैसे सर्च करें या किस तरीके से हम मल्टीपल कंडीशंस को लगाएं, उसमें INDEX का फॉर्मूला कैसे मैच करें, डिफरेंट डिफरेंट शीट, एक से मल्टीपल शीट से कैसे data ले, इन सबों के बारे में हम आपके साथ कल डिस्कस करेंगे। लेकिन आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अभी तक जो लुकअप के बारे में बताया उसको एक बार अच्छे तरीके से रिसर्च कर लीजिएगा, आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा। और कोई डाउट होगा तो मुझे आप कॉल कर ही सकते हैं, स्क्रीन के ऊपर आपको नंबर दिख रहा होगा। ठीक है सर, मिलते हैं कल same time. Okay, bye.
Bye, thank you.